Pakistan और अफगानिस्तान के बीच में चल रहा था दूसरा ओडीआई का मुकाबला। ये खेला जा रहा था हम्बनटोटा में। आपको बता दें कि पहले बल्लेबाजी करने आई अफगानिस्तान की टीम और उन्होंने बनाए हैं पांच विकेट खोकर 300 रन और कमाल का प्रदर्शन दिखाया इस मुकाबले में Rahmanullah Gurbaz ने। पिछले मुकाबले में जब गुरबाज अच्छा प्रदर्शन नहीं दिखा पाए थे, जल्दी आउट होकर चले गए, पूरी की पूरी टीम 59 रनों पर ऑल आउट हो गई थी। वहीं इस दूसरे मुकाबले में अफगानिस्तान की टीम ने 300 रन बना दिए हैं सिर्फ अपनी पांच विकेटें खोके। तो Rahmanullah Gurbaz का शानदार प्रदर्शन भी दिखा, तो शानदार शतक ठोका, 150 रनों की लाजवाब पारी इन्होंने दिखाई। अगर इनकी पारी की बात करें तो Rahmanullah Gurbaz ने 151 बॉलों में 151 रन लगाए। इनकी पारी में 14 चौके और 3 छक्के मौजूद थे। 100 की स्ट्राइक रेट से इन्होंने बल्लेबाजी करी, काफ़ी ही शानदार प्रदर्शन दिखाया। तो कई सारे रिकॉर्ड्स भी इन्होंने अपने नाम किए। अगर बात करें सबसे पहले सबसे बड़ा रिकॉर्ड इन्होंने पाकिस्तानी कप्तान जिसमें Babar Azam को पीछे छोड़ दिया। सबसे कम इनिंग्स में पहली पांच ओडीआई सेंचुरीज लगाने में ये तीसरे नंबर पे आ चुके हैं, जहां पहले Babar Azam मौजूद थे, उन्हें अब नीचे रिप्लेस कर दिया है और गुरबाज ऊपर आ चुके हैं। अगर बात करें इस लिस्ट की तो पहले नंबर पर इस लिस्ट में क्विंटन डिकॉक है साउथ अफ्रीका से, जिन्होंने 19 इनिंग्स में अपनी पहली पांच ओडीआई सेंचुरीज लगाई थी। दूसरे पे Imam-ul-Haq है पाकिस्तान से, जिन्होंने 19 इनिंग्स में ही लगाई थी। तो तीसरे पे अब आ चुके हैं Rahmanullah Gurbaz अफगानिस्तान से, जिन्होंने 23 इनिंग्स में अपनी पहली पांच ओडीआई सेंचुरीज लगाई है। तो चौथे पे है अब Babar Azam पाकिस्तान के कप्तान, जिन्होंने 25 इनिंग्स में अपनी पहली पांच ओडीआई सेंचुरीज लगाई थी। इसी के साथ अगर बात करें तो Rahmanullah Gurbaz ने एक और रिकॉर्ड बनाया है पाकिस्तान टीम के खिलाफ। ये पहले अफगानी बल्लेबाज बने हैं शतक ठोकने वाले। तो आपको बता दें कि ये जो स्कोर खड़ा किया है अफगानिस्तान की टीम ने पाकिस्तान के खिलाफ, ये इनका पहला इंडिविजुअल हाईएस्ट स्कोर है पाकिस्तान के खिलाफ। और गुरबाज ने जो ये 151 रनों की पारी खेली, ये इनका ओडीआई में अब हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर बन चुका है। Rahmanullah Gurbaz ने काफ़ी शानदार बल्लेबाजी दिखाई, तो खासकर हारिस रऊफ तक को इन्होंने नहीं छोड़ा। हम सारे जानते हैं कि हारिस रऊफ कितने अच्छे गेंदबाज हैं, लेकिन सैंतीसवें ओवर में हारिस रऊफ जब गेंदबाजी करने आए, आए तो थे इस मूड से कि आके विकेट लेकर जाएंगे, लेकिन खुद पिट कर चले गए। सैंतीसवें ओवर में चार गेंदों में लगातार चार चौके लगा दिए Rahmanullah Gurbaz ने हारिस रऊफ के ओवर में। काफ़ी ही शानदार बल्लेबाजी गुरबाज ने दिखाई, तो 151 रनों पर जाकर आउट हो गए। जहां पहले मुकाबले में 59 पर पूरी की पूरी टीम को ऑल आउट कर दिया था पाकिस्तानी गेंदबाजों ने, दूसरे ओडीआई में विकेट लेने के लिए तरस रहे थे। पहली विकेट गिरी अफगानिस्तान की टीम की 227 रनों पर। शानदार प्रदर्शन रहा यहाँ पे Rahmanullah Gurbaz का। अगर इनके ओडीआई करियर की एक बार बात करें तो काफी ही शानदार रहा है। ओडीआई में इन्होंने कुल 23 मैचेस खेले, जिसमें 948 रन बनाए हैं 43.09 की एवरेज से और 86.65 की स्ट्राइक रेट से, जिसमें उन्होंने अपनी पांच सेंचुरीज लगा चुके हैं और दो हाफ सेंचुरीज लगाई है। गुरबाज का ओडीआई करियर काफी शानदार है, तो दूसरे ओडीआई में पाकिस्तान के खिलाफ भी काफी शानदार प्रदर्शन दिखाया है। आपको गुरबाज की ये शानदार बल्लेबाजी कैसी लगी मुझे फटफट से कमेंट जरूर बताइए। आप देखिए Toofan sports, इस लाइक कमेंट और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा।